नमस्कार दोस्तो स्वागत है आप सभी का हमारी यूट्यूब चैनल में दोस्तो आज किस वीडियो में आपको पताऊँगा कि फिलिप कार्ड से यदि आप कोई ओडर बुक किये हैं और उसे आप कैंसिल करना चाहते हैं तो कैसे आप उस ओडर को कैंसिल करेंगे पैसे नहीं लगते हैं इसलिए इस वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूरर सबकर किiva किजिएगा तो आपका ज्यादा समय बरबात ना करते हुए चलिए अपने टॉपिक की तरफ चलते हैं तो उस order को cancel करने के लिए open करते हैं अपने flip card apps को flip card apps open हो जाने के बाद यहाँ पे click करना होगा आपको इस 3 dot पे 3 dot पे click कर देने के बाद यहाँ पे आपको scroll down करके थोड़ा सा नीचे की तरफ आना होगा तो यहाँ पे आपको एक option मिलेगा my order का अब my order पे click कर देने के बाद आप जो भी product को book किये रहेंगे वह आपके समय यहाँ पे आ जाता है तो उस product को आप select किजेगा जिसे आप cancel करना चाहते हैं अब इस product को यहाँ पे मैं cancel करना चाहता हूं तो यहाँ पे आपको click करना होगा cancel तो यहाँ पे आपको दो option मिल जाते हैं यहाँ पे आपसे यह पूछ रहा है कि आपने delivery address को change करना चाहते हैं या फिर item को आप cancel करना चाहते हैं तो मैं इस item को cancel करना चाहता हूं तो यहाँ पे click करूँगा cancel item यहाँपे आपको ड़ना होगा कि यो क्यों कीそう करना चाहते हैं कि से कोई भी रीजन को फिर शेट कर लेंगे और यहाँपे आपको पुछ लिखना होता है तो अभर को टाइप कर देते हैं और अब इसके बाद को क्लिक करना होगा समाज़ुच्ध website contro प्रडॉक्ट केंसिल हो जाती है अगर आप ओनलाइन पेमेंट किये होंगे जिस मोड से अपके एकाउंड में वो पैसे दो से पांच दिन के अंदर-अंदर क्रेडिट हो जाते हैं तुम उमीद करता हूं यह छोटी सी वीडियो आपके काम क्यों होगे और आपके एक लिएप फुल होगे अगर वीडियो अच्छे लेगे तुछ लाइक किजिए शेयर किजिए अपने दोस्तों वाट से फेस्बूक गुरूप में और एसे इसे सिंपल सिंपल वीडियो में आ अपने चैनल प्लेक आता है रहता हूं तो आप मेरे चैनल को जुरू सस्क्राइब कीजिएगा मिलते एक नए गुडियम तब तक लिए पना ख्याल रखिएगा बाई